हाय एवरीवन, मेरा नाम है विजित और आज मैं आपके लिए कुछ नया लाने वाला हूं। आप थंबनेल और टाइटल देख के समझ ही गए होंगे कि मैं किस चीज़ की बात कर रहा हूं। इस वीक मैंने देखी एक वेब सीरीज़ जो कि है scam 1992 the Harshad Mehta story. इसके बारे में इंटरनेट और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से काफ़ी बातें हो रही हैं, तो आपने इसके बारे में सुना ही होगा। एंड I must say कि जो वेब सीरीज़ है ये one of the best web series है। इस वेब सीरीज़ में काफ़ी सारी ऐसी टर्म्स हैं, फाइनेंशियल टर्म्स हैं और काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हैं जो काफ़ी लोगों को समझ नहीं आई। काफ़ी सारे लोगों को ये भी समझ नहीं आया कि स्कैम असल में है क्या। तो आप देखते रहिए ये वीडियो और मैं आज आपको समझाऊंगा काफ़ी इजी वे में कि ये स्कैम था क्या। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इस वेब सीरीज़ के बारे में, इसका रिव्यू दूंगा और बताऊंगा कुछ बैंकिंग और फाइनेंशियल टर्म्स जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है इसे समझने के लिए। मैं बताऊंगा कि क्या लूप होल्स यूज़ किए थे Harshad Mehta ने 1992 में, जिसे एक्सप्लॉइट करके ये स्कैम किया गया था। तो आप ये रिव्यू देखते रहिए और आप जल्दी समझ जाएंगे काफ़ी आसानी से कि इसमें होता क्या है। रिव्यू स्टार्ट करने से पहले ना एक्सप्लेन करने से पहले मैं आपको बताऊंगा कि इस वेब सीरीज़ में तीन चार कुछ ऐसी टर्म्स हैं, फाइनेंशियल एंड बैंकिंग टर्म्स, जो कि आपको समझना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है इसे समझने के लिए। काफ़ी सारी टर्म्स का यूज़ किया गया है, लेकिन ये तीन चार मेन है जो कि समझना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहली टर्म जो कि काफ़ी ज़रूरी है वो है पी एस यू और पी एस ई। इसका फुल फॉर्म है पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स और पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज। ये वो कंपनीज होती हैं जिनका majority of the stock holding government के पास होता है, मतलब बेसिकली ये वो कंपनीज हैं जो कि ओन्ड बाय गवर्नमेंट है। सेकंड जो टर्म है वो है स्पेकुलेशन या फिर स्पेकुलेटिव इन्वेस्टमेंट। इसका मतलब ऐसे किसी स्टॉक को ट्रेड करना Stock Market में या स्टॉक एक्सचेंज में जिसके प्राइसेस काफ़ी वॉलेटाइल हैं in expect of a financial return. जब एक ब्रोकर को या एक स्पेकुलेटर को ऐसा लगता है कि किसी भी स्टॉक के प्राइसेस काफ़ी ज़्यादा हैं या ये ओवर प्राइस्ड है, तो वो उसे शॉर्ट सेल करेगा और वेट करेगा उन प्राइसेस के नीचे आने का। जैसे ही प्राइसेस नीचे आएंगे वो उसे सेल कर देगा और काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट कमाएगा उस पर। थर्ड टर्म जो हमें समझने की ज़रूरत है वो है इनसाइडर ट्रेडिंग। इनसाइडर ट्रेडिंग एक काफ़ी ईजी सा कॉन्सेप्ट है। इसमें एक जैसे कि ब्रोकर है वो एक बड़ी कंपनी में चला जाता है और किसी एक बंदे से वहाँ पर सेटिंग कर लेता है और उससे एक कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन निकलवा लेता है। ये ऐसी इन्फॉर्मेशन होती है जिससे कि स्टॉक प्राइसेस में काफ़ी फ्लक्चुएशन आ सकता है और वो काफ़ी ऊपर जा सकते हैं, लेकिन ये पब्लिक को अवेलेबल नहीं होती है। ये इन्फॉर्मेशन ब्रोकर अपने पास ले लेता है और फिर जाके स्पेकुलेट कर देता है मार्केट में और लोगों को अर्ज करता है कि आप इसमें इन्वेस्ट कीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसमें इन्वेस्ट करते हैं जिससे कि स्टॉक प्राइसेस काफ़ी ज़्यादा ऊपर चले जाते हैं। लास्ट चीज़ जो हमें समझने की ज़रूरत है वो है एस एल आर, जिसका फुल फॉर्म होता है स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशो। इसमें होता यह है कि सरकार सरकारी बैंक्स को अपने पास at a particular point of time इतना पैसा मिनिमम रखने के लिए बोलती है in form of cash, gold reserves, government securities and bonds. मैं आपको बताऊंगा कि Harshad Mehta ने 1992 में ऐसा स्कैम ऑपरेट कैसे किया, क्या लूपहोल्स उसने निकाले और ये स्कैम हुआ कैसे। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, एस एल आर से बैंक को कुछ मिनिमम अमाउंट अपने पास रखना ही पड़ता था जिससे उसकी लिक्विडिटी ब्लॉक हो जाती थी। ये काफ़ी बड़ा अमाउंट होता था। लिक्विडिटी को चलते रहने के लिए बैंक यूज़ करते थे रेडी फॉरवर्ड डील को। रेडी फॉरवर्ड डील में होता क्या था, दो बैंक्स एक दूसरे से लोन ले सकते थे in terms of security deposit.
एज गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़। नहीं समझ आया ना आपको, मुझे भी नहीं आया था, पर मैं आपको फिर से एक अच्छे से समझाऊंगा इसे। फॉर एग्जांपल हम दो बैंक ले लेते हैं, बैंक ए और बैंक जी। यह है अमीर बैंक, यह है गरीब बैंक। अमीर बैंक पैसे देगा गरीब बैंक को, फॉर एग्जांपल हम एक करोड़ रुपए ले लेते हैं, और इन एक्सचेंज ये जो गरीब बैंक है उसको देगा गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़। ये सब चलता है फिफ्टीन डेज़ के लिए। फिफ्टीन डेज़ ख़त्म होने के बाद जो अमीर बैंक है वो उससे वापस कर देगा गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़, और गरीब बैंक वापस कर देगा उसे अपना एक करोड़ रुपए जो उसने यूज़ किया है विद इंटरेस्ट। तो हुआ क्या था, बिटवीन 1991 एंड 1992 ये रेडी फॉरवर्ड डील्स काफ़ी ज़्यादा होने लग गई थी बैंकों के बीच में, और इसका रिकॉर्ड रख पाना बहुत ही मुश्किल था क्योंकि इस समय डिजिटाइजेशन नहीं था, तो सब मैनुअली रखना पड़ता था, तो इसका कोई रिकॉर्ड नहीं था उस। तो इन सारी ट्रांजैक्शंस को मेंटेन करने के लिए एक चीज़ आई जो कि है बी आर बैंक रिसीट। होता ये था, जो बैंक जी है, गरीब बैंक है, ये फिजिकल सिक्योरिटीज़ देने की जगह एक बी आर इशू कर देता था अमीर बैंक को, जो कि इस बात का प्रूफ है कि इन दोनों के बीच में रेडी फॉरवर्ड डील्स हुई है। बट मार्केट में ये पता कैसे चलेगा कि जो अमीर बैंक है ये इसने एक करोड़ रुपए दिए हैं गरीब बैंक को, और जो गरीब बैंक है इसने एक करोड़ रुपए लिए हैं अमीर बैंक से। और ये कैसे पता चलेगा कि जो गरीब बैंक है ये चाहता है और भी लोगों से और भी बैंक से पैसा लेना। तो इन सब चीज़ों के बीच में प्रकट होते हैं Harshad Mehta, जिन्होंने ये स्कैम किया था। तो Harshad Mehta जी ने किया क्या कि बी आर लिया उन्होंने गरीब बैंक से, और वो बी आर लेके गए और बोला कि मैं अमीर बैंक से पूछूंगा कि वो आपको पैसे देता है या नहीं, या किसी और बैंक से पूछूंगा। फिर वो अमीर बैंक के पास गए, उसे वो बी आर थमाया और वहाँ से पैसा लिया। लेकिन इन सब में एक चीज़ ये थी कि ये सारा जो ट्रांजैक्शन हो रहा था वो सब ब्रोकर के अकाउंट से हो रहा था, यानी कि Harshad Mehta के अकाउंट से। तो इस सब में हो ये रहा था कि गरीब बैंक से बी आर पहले ले रहे हैं Harshad Mehta, फिर जाके बी आर थमा रहे हैं अपने अकाउंट से अमीर बैंक को, अमीर बैंक से पैसा ले रहे हैं वापस से ये ब्रोकर और दे रहे हैं फिर गरीब बैंक को। ये सब रीराउट हो रहा था उन्हीं के अकाउंट से। इस सब में Harshad Mehta ने दिमाग क्या लगाया, वो सक गया छोटे मोटे बैंक्स के पास, अंदर ऑफिशियल से कर ली उसने सेटिंग और उनसे इशू करा लिए बी आर अपने ऊपर। बी आर इशू कराए, लेकिन ये बी आर जो थे ये फेक थे, क्योंकि उन बैंक्स के बाद ऐसी कोई गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ थी ही नहीं जिसके बदले में वो ट्रेड कर सके। अब हुआ ये कि हज़ारों करोड़ रुपयों की ये बी आर इशू हो गए जो कि फेक थी। अब Harshad Mehta गए पी एस यूज़ के पास और बड़े बड़े बैंक्स के पास कि आप इन्वेस्ट करो मनी और मैं आपको काफ़ी अच्छा रिटर्न लाकर दूंगा। हज़ारों करोड़ रुपए इन्वेस्ट हो गए। अब Harshad Mehta ने किया क्या, इन हज़ारों करोड़ रुपयों को वापस करने की जगह कुछ चुनिंदा कंपनियों के स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर दिया, जिससे कि उनके प्राइसेस काफ़ी ज़्यादा ऊपर चले गए। सारी चीज़ों के बाद जो भी Stock Market में स्पेकुलेशन करने के बाद उनके पास जो पैसा आता था, Harshad Mehta सबसे पहले अपना प्रॉफिट उसमें से निकाल लेते थे और काफ़ी छोटा सा अमाउंट उन लोगों को दे देते थे जिसने उन्हें उनकी मदद की थी ये बी आर वगैरह इशू करने में और जो भी लोग इन्वॉल्व थे। ये जो इन्फॉर्मेशन थी जो कि सब हो रहा था Harshad Mehta जो कर रहे थे, इस चीज़ की न्यूज़ चली जाती है इनसाइडर सोर्स के थ्रू सुचेता दलाल के पास, जो कि एक एडिटर होती हैं टाइम्स ऑफ इंडिया में उस समय। फिर वो इस न्यूज़ को ब्रेक करती हैं पब्लिक में और जैसे ही ये न्यूज़ बाहर आती है Stock Market क्रैश हो जाता है और हज़ारों करोड़ रुपयों का नुकसान हो जाता है लोगों का। बाद Stock Market गिर जाता है, काफ़ी सारे लोग सुसाइड कर लेते हैं, धंधे बंद हो जाते हैं लोगों के और Stock Market गिरने के बाद बिल्कुल ही एक डिजास्टरस माहौल बन जाता है पूरा फाइनेंशियल मार्केट में। बाद शुरू हुआ Harshad Mehta का डाउनफॉल। इस वेब सीरीज को देखते हुए आप एक चीज़ और देखेंगे कि Harshad Mehta को किस तरह से इस स्कैम का एक फेस बनाया गया। सिंपल सी बात है कि इतना बड़ा स्कैम सिर्फ एक अकेला बंदा नहीं कर सकता, इसमें काफ़ी सारे लोग इन्वॉल्व थे, काफ़ी सारे लोगों का नाम भी आया था गवर्नमेंट ऑफिशियल्स का, लेकिन सब निकल गए, कुछ भी नहीं हुआ, फंसा कौन, सिर्फ Harshad Mehta. पहले दो तीन एपिसोड में आपको देखने में ऐसा लगेगा कि काफ़ी ज़्यादा कैरेक्टर बिल्डिंग हो रहा है और काफ़ी स्लो चल रहा है, लेकिन फोर्थ या फिफ्थ एपिसोड आने पे आप ये समझ जाएंगे कि ये one of the best web series है। तो अगर आप सब लोगों को मेरा ये एक्सप्लेनेशन समझ आया हो और ये रिव्यू अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, कमेंट में बताइए कि आपको कैसा लगा मेरा ये रिव्यू, बेल आइकन को प्रेस भी कर दीजिए ताकि आपको सारे नोटिफिकेशंस आ जाएं कि कौन सा रिव्यू कब आ रहा है। Thank you for watching this video.